Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिया से Phuket, Krabi and Phi Phi island की। इसमें हम bangkok और पटाया की ज़्यादा बात नहीं करने वाले हैं। अगर आप bangkok और पटाया भी इसमें ऐड करना चाहते हैं तो आपको bangkok और phuket के बीच में काफ़ी सस्ती फ्लाइट चलती हैं और बसेस के भी काफ़ी सारे ऑप्शन हैं। आप bangkok या पटाया भी ऐड कर सकते हैं, वो काफ़ी ईजी, आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं इस प्लान को। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं थ्री नाइट phuket की, one night Krabi and one night Phi Phi island की। इन डेज को आप अपने हिसाब से कम या ज्यादा कर सकते हैं और अगर आप bangkok या पटाया भी कवर करना चाहते हैं तो phuket का एक आध दिन आप कम कर सकते हैं और वहां bangkok और पटाया में आप बढ़ा सकते हैं। तो ये आप अपने हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हैं। और अगर आप कई बार thailand ट्रिप कर चुके हैं और bangkok और पटाया के अलावा आप बीचेस आइलैंड एंजॉय करने हैं तो आप phuket रूट को कवर कर सकते हैं। नाइट लाइफ आपको यहाँ भी काफी अच्छी मिलेगी। तो मैंने इस वीडियो को चार पार्ट में डिवाइड किया है। पहले पार्ट में बात करेंगे क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है आपको, क्या डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए। सेकंड, आपके फ्लाइट फेयर्स कितने आएंगे। थर्ड, आपके पास ट्रांसपोर्टेशन का ऑप्शन क्या है, अगर आप phuket से अगर krabi जाना चाहते हैं या phi phi आइलैंड, ये सारे ट्रांसपोर्टेशन के ऑप्शन क्या हैं आपके पास, ये बात करेंगे। और फोर्थ पार्ट में बात करेंगे आपको phuket, phi phi, krabi में hotel cost कितनी आ सकती है। तो ये सारी चीजें हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना और जो भी Thailand ट्रिप प्लान कर रहा हो उसको ये वीडियो शेयर जरूर करें। और ऐसे ही travel update and travel information के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि thailand ने इंडियन टूरिस्ट के लिए visa free करके रखा है। thailand ने india के साथ और भी बहुत से देशों के लिए visa free करके रखा है। पहले ये visa free प्रोग्राम मई तक था, उसके बाद ये एक्सटेंड होके 11 नवंबर 2024 तक के लिए वैलिड है। हो सकता है आने वाले समय में ये और भी एक्सटेंड हो जाए, बट visa free extend होता है या नहीं होता है ये अक्टूबर तक पता चलेगा। तो जैसा भी अपडेट आएगा मैं आपको वीडियो के थ्रू अपडेट कर दूंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें। तो अगर आप visa free प्रोग्राम जब तक चल रहा है 11 नवंबर तक, उसके पहले अगर आप जाते हैं तो आपके पास कुछ डॉक्यूमेंट तो होना ही चाहिए, क्योंकि ये डॉक्यूमेंट्स आपको इमिग्रेशन के टाइम पे शो करने पड़ेंगे। मैंने पहले भी वीडियोस में डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताया है, बस मैं आपको एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ। सबसे पहला आपके पासपोर्ट की वैलिडिटी कम से कम छह महीने बची हो डेट ऑफ ट्रेवल से। दूसरा, आपके पास आने और जाने की फ्लाइट टिकट होनी चाहिए, आपके पास रिटर्न फ्लाइट टिकट पहले बुक होनी चाहिए। तीसरा, आपके पास कंफर्म होटल बुकिंग होनी चाहिए। आप जहां भी phuket में, krabi में जहां भी स्टे करने वाले हैं या फिर आप bangkok पटाया भी जा रहे हैं तो जिस भी होटल में आप रुकने वाले हैं वहां की आपके पास कंफर्म होटल बुकिंग होनी चाहिए। ये होटल एंड फ्लाइट के बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा इनकी कॉस्ट कितनी आ सकती है। इसके अलावा आपके पास प्रूफ ऑफ फंड्स होने चाहिए, मतलब आपके पास करेंसी होनी चाहिए, या तो आप यूएस डॉलर ले जाएं india से और वहां जाके थाई बाट में कन्वर्ट करवा सकते हैं, और या फिर आप india से ही इंडियन रुपीस को थाई बाट में कन्वर्ट करा सकते हैं। इनकी वैल्यू की बात करूं तो एक थाई बाट india के दो रुपए चालीस पैसे, दो रुपए पचास पैसे के बराबर होता है। तो ये फंड्स आप अपने साथ कैरी जरूर करें।
कम से कम आप दस हज़ार थाई बाट लेके जाएं अगर आप अकेले जा रहे हैं, कम से कम दस हज़ार तो होने चाहिए, आप ज़्यादा कैरी कर सकते हैं। और अगर आप फैमिली के साथ हैं तो आपके पास बीस हज़ार थाई बाट कम से कम होने चाहिए। और इसके अलावा एक ट्रैवल इंश्योरेंस भी आप अपने साथ रख सकते हैं, ये जरूरी नहीं है बट आप अपने सेफर साइड के लिए एक ट्रैवल इंश्योरेंस ले सकते हैं जो आपको अराउंड हफ्ते भर का एक हज़ार रुपए के आसपास में मिल जाएगा। तो ये बेसिक डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए अगर आप Thailand ट्रेवल करने वाले हैं तो। अगर मैं बात करूं बेस्ट टाइम क्या है Phuket, Phi Phi and Krabi जाने का, तो मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करूंगा कि आफ्टर सितंबर आप प्लान करें, अक्टूबर में, नवंबर में। हाँ, अगर bangkok और पटाया अगर आप जा रहे हैं तो फिर भी आप एक बार अगस्त या सितंबर में प्लान कर सकते हैं। बट अगर मेन बात करूं Phuket, krabi, Phi Phi की, तो उसके लिए आप अगस्त सितंबर के मंथ अवॉइड कर सकते हैं। रीजन इसका मेन ये है कि वहां अगर आप ट्रेवल कर रहे हैं तो आपका मेन मकसद है वहां के आइलैंड्स और ब्यूटीफुल बीचेस कवर करना। और ये जुलाई, अगस्त, सितंबर के जो मंथ्स होते हैं ये पूरे मानसून के मंथ्स होते हैं, तो इन मंथ्स में कभी भी बारिश हो सकती है, हैवी रेनफॉल हो सकता है, तो आपके जो भी प्लान्स होंगे आप लिमिटेड डेज के लिए ही जाएंगे तो वो पूरे डिस्टर्ब हो सकते हैं। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आफ्टर सितंबर आप Phuket, krabi का प्लान करें। बाकी अगर आप प्लान कर चुके हैं तो आप बिल्कुल जा सकते हैं, लेकिन इन मंथ्स में किसी भी समय हैवी रेन के चांस ज्यादा रहते हैं। अपन बात करते हैं सेकंड पार्ट की, flight cost की। देखिए, Thailand के लिए मेन फ्लाइट चलती है india से bangkok की। मेजोरिटी ऑफ एयरलाइंस अपनी फ्लाइट्स bangkok के लिए ज्यादा चलाते हैं। अगर परसेंटेज वाइज बात करूं तो 70 से 75% फ्लाइट्स डायरेक्ट bangkok के लिए चलती हैं। कुछ सिटी से आपको डायरेक्ट फ्लाइट मिल जाती है Phuket के लिए और वो लिमिटेड हैं, चार पांच सिटी ही हैं। तो मैं आपको india की चार पांच सिटी से जो डायरेक्ट फ्लाइट आपको देती है आने और जाने की, उनके मैं आपको फेयर्स दिखा दे रहा हूँ। और अगर आपका bangkok पटाया घूमने का भी प्लान है तो आप बिल्कुल bangkok की डायरेक्ट फ्लाइट ले सकते हैं india से। और आप bangkok पटाया घूमने के बाद bangkok से ही आपको डायरेक्ट फ्लाइट मिल जाएगी Phuket के लिए, जो तीन से चार हजार रुपए के बीच में मिल जाती है। आप ये भी कर सकते हैं। और इसके अलावा बाकी मैं आपको डायरेक्ट Phuket की फ्लाइट तो अभी दिखा ही रहा हूँ। इनके जो भी फेयर्स रहेंगे ये फिक्स नहीं रहते, जो मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ। फ्लाइट के फेयर हर घंटे हर दिन में बदलते रहते हैं, तो इनके सभी आप जो फेयर देखने वाले हैं तो हो सकता है जब आप अपनी खुद की फ्लाइट बुक करने जाएं तो फ्लाइट की कॉस्ट आपको कम या ज्यादा आ सकती है, जो मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ। तो इससे आपको एस्टिमेट मिल जाएगा कि आपकी flight cost कितनी आने वाली है। सबसे पहले मैं आपको डायरेक्ट फ्लाइट दिखा रहा हूँ दिल्ली से Phuket की, जो चार घंटे पैंतालीस मिनट लेगी और ये इंडिगो की है। और इसका जो फेयर आएगा आपको पच्चीस हजार छह सौ सत्तर रुपये भी शो हो रहा है। और इसके अलावा इंडिगो की एक और फ्लाइट है जो छब्बीस हजार एक सौ चौसठ रुपये इसका फेयर आ रहा है। तो आपको दिल्ली से आने और जाने की पच्चीस से छब्बीस हजार के बीच में इंडिगो की मिल जाएगी Phuket की दोनों तरफ की फ्लाइट। इसके अलावा एयर india भी ऑप्शन में है, लेकिन ये आपको थोड़ा कॉस्टली पड़ेगा, तो बेटर है कि आप इंडिगो की ही फ्लाइट ले लें जो आपको पच्चीस छब्बीस हजार में मिल जाएगी। इसके अलावा आपको बॉम्बे से भी डायरेक्ट फ्लाइट मिल जाती है जो चार घंटे चालीस मिनट लेगी बॉम्बे से Phuket में, और ये भी इंडिगो एयरलाइन की है और ये आपको इक्कीस हजार पाँच सौ सैंतीस रुपये अभी शो हो रही है। इसके अलावा और भी ऑप्शन है, डिफरेंट डिफरेंट टाइम में इंडिगो की और भी एयरलाइन है जो चौबीस हजार पच्चीस हजार में आपको शो हो रही है अभी। तो आपको बॉम्बे से भी इक्कीस से पच्चीस हजार के बीच में आने और जाने की फ्लाइट मिल जाएगी।
इसके अलावा बात करूँ अहमदाबाद से, तो अहमदाबाद से डायरेक्ट फ्लाइट तो नहीं है, वाया बॉम्बे मिलेगी जो इक्कीस बाईस हजार के बीच में मिल रही है, बट उसमें आपका बॉम्बे में ले ओवर रहेगा तीन चार पांच घंटे का। तो अगर आपको सुटेबल हो तो आप अहमदाबाद से भी ले सकते हैं, बट डायरेक्ट फ्लाइट नहीं है अहमदाबाद से, phuket के लिए नहीं है। और बात करें बेंगलोर से, तो बेंगलोर से भी डायरेक्ट फ्लाइट मिल रही है, ये भी इंडिगो की है और इसका आने और जाने का फेयर आ रहा है तेईस हजार चार सौ अठारह रुपए बेंगलोर से phuket की, और ये साढ़े तीन घंटे की फ्लाइट है। इसके अलावा आपको सबसे सस्ती फ्लाइट मिलेगी कोलकाता से, जो सिर्फ तीन घंटे लेती है। ये एयर एशिया की है और इसका फेयर है तेरह हजार छह सौ इकतालीस रुपए। इसका रीजन यह है कि एयर एशिया एक बजट एयरलाइन है, इसमें आपको सिर्फ केबिन बैग मिलता है, इस बात का आप हमेशा ध्यान रखें। और दूसरी चीज, कोलकाता से thailand थोड़ा पास पड़ता है तो समय भी कम लगता है, तो ये रीजन है। तो यही सारे आपको ऑप्शन मिलते हैं डायरेक्ट phuket के लिए india से। इसके अलावा मैं आपको एक और ऑप्शन बताऊं फ्लाइट के लिए, अगर आप bangkok कवर करना चाहते हैं, bangkok या पटाया, तो आप india से bangkok चले जाएं, bangkok और पटाया घूमें। उसके बाद आपको bangkok से phuket के लिए डायरेक्ट फ्लाइट मिलेगी तीन चार हजार रुपए के बीच में। वहां से आप phuket चले जाएं, phuket कवर करने के बाद डायरेक्ट india की फ्लाइट ले लें, डायरेक्ट phuket से आपको india की फ्लाइट मिल जाएगी। तो ये भी एक ऑप्शन है आपके पास। बट मैं आपको जो अभी दिखाया हूँ ये सेम सिटी से आने और जाने की है। उसके लिए आपको तीन फ्लाइट बुक करनी पड़ेगी, india से bangkok की, bangkok से phuket और phuket से india की जिस भी सिटी में आपको जाना है। तो ये भी एक आपके पास प्लान है, आपको जो भी बेस्ट लगे आप अपने हिसाब से उसकी बुकिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं आपको वहां पे क्या transportation मिल सकता है। सबसे पहले बात करूं, जब phuket एयरपोर्ट आप पहुंचेंगे तो आप अपने होटल जाने के लिए, मेन सिटी जाने के लिए वहां के लोकल ट्रांसपोर्ट का यूज कर सकते हैं। उसके लिए आपको एयरपोर्ट से थोड़ा बाहर निकलना पड़ेगा, वहां से एसी बसेस चलती हैं जो आपको सौ बाट के आसपास में आपको सिटी तक पहुंचा देंगी। इसके अलावा अगर आप टैक्सी करते हैं तो आपको थोड़ा कॉस्टली पड़ेगा, इसलिए बेस्ट ऑप्शन है कि आप वहां से बसेस का यूज करें। उसके बाद आप phuket सिटी में टू नाइट स्टे करें, पूरी सिटी एक्सप्लोर करें, वहाँ की नाइट लाइफ एंजॉय करें। उसके बाद आप krabi के लिए निकल सकते हैं, आप krabi जा सकते हैं। krabi जाने के लिए आपके पास तीन चार ऑप्शन है। या तो आप बाई बस जा सकते हैं, phuket बस टर्मिनल से आपको बस मिल जाती है जो लगभग डेढ़ सौ दो सौ थाई बाट में आपको तीन घंटे में krabi पहुंचा देती है। इसके अलावा आप टैक्सी भी कर सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा कॉस्टली पड़ेगी, जो आपको ढाई तीन हजार थाई बाट लग सकता है। अगर आप phuket से krabi बाय टैक्सी जाते हैं। बस इसमें एक ही बेनिफिट होगा कि आपको phuket के होटल से डायरेक्ट krabi के होटल में आपको ड्रॉप कर देगी। आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए थोड़ा परेशान नहीं होना पड़ेगा, बस यही कारण है, बाकी आपको कॉस्ट काफी ज्यादा आएगी। और इसके अलावा तीसरा ऑप्शन है कि आप फेरी कर सकते हैं। फेरी आपको चार सौ पाँच सौ थाई बाट के आसपास में मिल जाएगी, तो ये भी एक आपके पास ऑप्शन है। बस वाला ऑप्शन आपको सबसे सस्ता पड़ेगा। उसके बाद आप एक नाइट स्टे करने के बाद krabi में पूरा एक्सप्लोर करने के बाद आप phi phi island आ सकते हैं, वहां पे भी आप एक दिन स्टे कर सकते हैं। उसके लिए भी आपको krabi से फेरी मिल जाएगी। और अगर आप phuket से फीफी जाना चाहते हैं पहले तो आप फीफी जा सकते हैं और वहां से आपको krabi के लिए मिल जाएगी। तो ये तो आपको phuket से आइलैंड जाने के लिए कनेक्टिविटी काफी आराम से मिल जाएगी। और उसके अलावा आपको एक नया एक्सपीरियंस लेना है पार्टी का, तो आप yona beach club जा सकते हैं। ये सी में बोट बीच पार्टी होती है और ये आपके लिए काफी नया एक्सपीरियंस होगा। इसका एंट्री चार्ज तीन हजार थाई बाट होता है।
इस तीन हज़ार थाई बाट में काफी कुछ रिडीम हो जाता है। तो इसकी डिटेल आपको इनकी ऑफिशियल साइट पे मिल जाएगी, ये भी आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं। और आप two night Phuket, one night Phi Phi island और वन नाइट क्राबी आइलैंड घूमने के बाद वापस फुकेत आ जाएंगे, वन नाइट वहाँ स्टे करेंगे, क्योंकि यहाँ से आपको वापस अपनी फ्लाइट लेनी होगी इंडिया के लिए। तो आपके लिए ईजी रहेगा कि आप लास्ट डे फुकेत में ही रहें। और ये डेज आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आपको क्राबी में एक आध दो दिन बढ़ाना है तो आप बढ़ा सकते हैं, अगर आपको फुकेत में बढ़ाना है तो बढ़ा सकते हैं, या फिर आपको यहाँ से बैंकॉक जाना है तो ये आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। बट ये सारी बुकिंग आप पहले से करके चलें। नेक्स्ट में आपको hotel cost क्या आ सकती है वो आपको मैं एक बार बुकिंग साइट के थ्रू उनके फेयर दिखा दे रहा हूँ। और अभी तक का वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और शेयर करें जो प्लान कर रहा हूँ Thailand trip. सबसे पहले मैं आपको फुकेत सिटी के होटल दिखा रहा हूँ और फुकेत में आप पटोंग एरिया के आसपास अपना होटल लें, पटोंग बीच के आसपास। ये आप देख रहे होंगे चौदह सौ तेरह सौ से होटल स्टार्ट हैं और इनकी रेटिंग भी आप देख रहे होंगे काफी अच्छी रेटिंग है। और यहाँ पे आपको होटल एंड रिजॉर्ट काफी अच्छे मिल जाएंगे कम प्राइस में। ये देखिए आपको एक हजार नब्बे, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ तिरानवे इस रेंज में आपको होटल यहाँ शो हो रहे हैं। और मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जब अपना होटल बुक करें तो इनकी रेटिंग्स एंड रिव्यूज जरूर चेक कर लें, उसके बाद आप इनको बुक करें। और ये आप किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से बुक कर सकते हैं, जहां भी आपको बेस्ट डील मिल जाए वहीं से आप बुक कर लें इसको। इसके अलावा मैं आपको फीफी आइलैंड के भी होटल्स दिखा रहा हूँ। ये देखिए आपको यहाँ सत्रह अठारह सौ रुपए से रिजॉर्ट स्टार्ट है। आप अपने बजट के अकॉर्डिंग होटल एंड रिजॉर्ट देख सकते हैं। ये देखिए काफी अच्छे होटल एंड रिजॉर्ट आपको मिल जाएंगे यहाँ पे, तो आप अपने बजट के अकॉर्डिंग होटल बुक कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको क्राबी के होटल दिखा रहा हूँ। ये देखिए आपको दो हजार तीन हजार के बीच में काफी अच्छे होटल शो हो रहे हैं। इसके अलावा ये देखिए आपको सोलह सौ, अठारह सौ, पंद्रह सौ, बारह सौ हर रेंज में आपको यहाँ होटल मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको इससे सस्ता स्टे चाहिए है तो आप हॉस्टल ले सकते हैं। हॉस्टल आपको फाइव टू सिक्स हंड्रेड में बहुत आराम से पूरे Thailand में मिल जाएगा आपको और काफी अच्छा हॉस्टल मिल जाएगा आपको। तो वो भी आपके पास ऑप्शन है। अगर आप अकेले ट्रेवल कर रहे हैं, आपको होटल रूम नहीं लेना है तो आप हॉस्टल बुक कर सकते हैं, आपकी पूरी कॉस्टिंग आधी हो जाएगी। और Thailand में आपको होटल एक हजार से दो हजार के बीच में होटल रूम मिल जाएगा आराम से कहीं भी, चाहे bangkok पटाया हो, वहां तो और भी कुछ सस्ते ही मिल जाते हैं आपको। तो ये आप अपने बजट के अकॉर्डिंग होटल एंड हॉस्टल जो भी बुक करना चाहें बुक कर सकते हैं। तो I hope मैंने इस वीडियो में सारी डिटेल्स शेयर करी है। अगर इसके अलावा कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट कर दें या मुझे इंस्टाग्राम में डीएम कर सकते हैं। और वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें।